Doctor Sandeep Bhardwaj, MPT neuro, consultant physiotherapist in JK Lon SMS hospital.
Hello friends, आज मैं आपको cerebral palsy की कुछ एक्सरसाइजेज बताने जा रहा हूँ। जनरली cerebral palsy के बारे में आप जानते होंगे, फोर टाइप की स्पेशली होती है, spastic cerebral palsy, flaccid and mixed. Friends, cerebral palsy में जो आज मैं आपको एक्सरसाइजेज बताने जा रहा हूँ वो आप घर पे इजीली कर सकते हैं, क्योंकि घर पे तीन बार अगर आप लोग एक्सरसाइजेज करते हैं तो ऐसी कोई भी cerebral palsy का कोई सा भी टाइप हो वो अच्छे से ट्रीट हो सकता है। तो इसे करने के लिए जैसे कि मैं आज आपको एक डेमो अभी एक्सरसाइजेज करके बताऊंगा, जिसमें मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से स्टार्टिंग एक्सरसाइजेज करनी चाहिए। ये नहीं देखना है बच्चा क्या-क्या नहीं कर पा रहा है, वो क्या कर सकता है, कौन-कौन से मसल्स में कितनी स्ट्रेंथ है, किस तरीके के मूवमेंट्स अभी उसके पास आ रहे हैं, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस होता है किसी बच्चे को स्टार्टिंग से खड़े होने तक के लिए। इसको हम milestone बोलते हैं। अगर इन चीज़ों को जब बच्चा डिले होता जाता है इनमें, तो इसे हम delayed milestone बोलते हैं। तो ये प्रॉब्लम cerebral palsy में भी हो सकती है, MR में भी हो सकती है, कुछ genetic problems हैं जैसे down syndrome में भी हो सकती है, autism में भी हो सकती है। इन सब के लिए मैं कुछ कॉमन एक्सरसाइजेज आपको बताने जा रहा हूँ। ये एक्सरसाइजेज करने से धीरे धीरे within a ten to fifteen days आप खुद फील करेंगे, हालांकि थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, लेकिन आप फील करेंगे कि बच्चे में मसल्स में चेंजेज आने लगे हैं, अब वो वो चीज़ें कर पा रहा है जो पहले नहीं कर पा रहा था। तो आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे एक्सरसाइजेज बताने जा रहा हूं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जनरली क्या होता है, हर कंडीशन अलग-अलग होती है। जैसे कि स्पास्टिक कंडीशन है, बच्चे की मसल्स टाइट है, उन टाइट मसल्स के एक्सरसाइजेज आपको कैसे करने हैं डिपेंड करेगा बच्चा भी सिक्स मंथ का है, टेन मंथ्स का है या एटीन मंथ्स का है। तो कुछ साइन आपको देखने, अगर आपको लगता है स्पास्टिक CP डॉक्टर ने असेस करके लिख दिया है तो अकॉर्डिंगली स्पास्टिक की एक्सरसाइजेस करानी चाहिए। अगर फ्लैसिडिटी है तो स्पास्टिसिटी वाली एक्सरसाइजेस बिल्कुल नहीं करनी है, दोनों बिल्कुल अपोजिट है एक दूसरे के। जनरली किसी से मिलते हैं, कुछ एक्सरसाइजेस समझी और उसी को सब कंडीशन में अप्लाई करना चाहते हैं, ऐसा नहीं होगा। इसमें एग्जामिनेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से मसल्स अभी बच्चे के पास हैं जिससे कि हम अगले नेक्स्ट लेवल के मसल्स की पावर पे जा सकते हैं। ठीक है, तो मैं भी आपको कुछ एक्सरसाइजेस बताने जा रहा हूँ। स्पास्टिसिटी में बच्चा इस तरीके से क्रॉस्ड लेग रखता है, तो इसको कैसे समझना है, अगर आप पैर उठाते हो और दूसरा पैर साथ में उठ जाता है तो इसे हम बोलेंगे बच्चे को स्पास्टिक CP है। जब बच्चा चलेगा, वैसे तो चल ही नहीं पाता, बहुत डिले हो जाता है, तीन तीन साल तक बच्चे नहीं चल पाते हैं। और तो अगर ये स्थिति आपको दिखती है जब आप उसको खड़ा करते हैं, जब बच्चे की एज फिफ्टीन मंथ से ऊपर होती है, तो बच्चे के पैर आपस में क्रॉस्ड होते हैं। इन क्रॉस्ड लेग को आ, इसको हम बोलेंगे सीजरिंग गेट। अगर बच्चा जब चलने भी लगता है, कैसे भी वो चलने लगता है, तो ये सीजरिंग गेट बनता है। तो हमें सबसे पहले स्पास्टिसिटी दूर करनी है। फर्स्ट एक्सरसाइज जो हमें करनी होगी बहुत इजी तरीके से, दोनों पैर बच्चे के बेंड करने। ये एक्सरसाइज आप किसी भी एज ग्रुप के बच्चों में कर सकते हो, तो ध्यान से नोट करो। सबसे पहले हमें इस तरीके से ये करना। अब आप देख सकते हैं हर बच्चे में अलग-अलग लेवल होगा, किसी में यहाँ तक करने के बाद ही टाइटनेस आ जाती है, किसी बच्चे में यहाँ के बाद ही टाइटनेस आ जाती है, तो आपको उस लेवल पे जाके रुक जाना है। इस तरीके से आपने रुका। फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल आप नोट कर लीजिए, ये मिस्टेक मैंने हर जगह देखी है। जनरली फिजियोथेरेपिस्ट भी, जिनको जो बच्चों के स्पेशलिस्ट नहीं है, 10 सेकंड के 10 रिपीटेशंस ये बता दिया जाता है, लेकिन स्पास्टिसिटी एक्सरसाइज में ऐसा नहीं करना है। इसमें आपको 1 मिनट मिनिमम होल्ड करना है। जैसे इस तरीके से अगर यहाँ तक रेंज आ रही है तो यहाँ तक आपको 1 2 3 4 5 ऐसे 60 सेकंड काउंट करने हैं, देन रिलीज। अगर बच्चे की इस पर टाइटनेस यहाँ तक जा रही है, यहाँ रोकेंगे आप, उसको ज़बरदस्ती नहीं लेके जाना है। जिस लेवल तक जा रहे हो आपको टाइटनेस फील हो रही है, बच्चे को परेशान नहीं करना है। जनरली ये एडवाइस भी आपको कई बार मिल जाती है कि बच्चा रोने दो, कोई बात नहीं, आपको एक्सरसाइजेस करनी है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। थोड़ा बहुत बच्चा रोता है कोई बात नहीं, लेकिन उसको गेम में लगा के रखिए, उसको बात करते रहिए उससे, या फिर आपको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है, क्योंकि अगर बच्चा रोता है तो उससे स्पास्टिसिटी और बढ़ेंगी, टाइटनेस बढ़ेंगी, तो आपका जो पर्पज़ है, आपका जो मोटिव है एक्सरसाइजेस कराने का, वो डिफीट हो जाता है। तो ध्यान रखें, बच्चा रोना कम से कम, और रोता भी है तो उसके यहाँ टाइटनेस फील नहीं होनी चाहिए। अगर हो रही है तो आप छोड़ दीजिए एक्सरसाइज, पहले उसको चुप कीजिए, उसको बातों में लगाइए, उससे बात कीजिए, उसके बाद आपको एक्सरसाइजेस करनी है। तो जैसे कि इस लेवल तक आप गए, अब इससे ज़्यादा तेज करोगे तो बच्चा बहुत तेज रोएगा, तो आपको यहाँ लाना है, उससे 10 डिग्री नीचे तक जाना है। अगर टाइटनेस यहाँ है तो 10 डिग्री नीचे जाना है। 10 डिग्री नीचे जाने के बाद 60 सेकेंड होल्ड करना है, then release. This is the first exercise. Second exercise में आपको क्या करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, इसको आपको एक हैंड नी से थोड़ा ऊपर रखना है, सेकंड हैंड यहाँ। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा, बच्चे आपको नहीं बोल सकते कि उनको कितना पेन हो रहा है, उनको कहाँ पकड़ने से कैसा महसूस हो रहा है। तो ये चीज़ें आज जो मैं समझा रहा हूँ उस हिसाब से आप करेंगे तो आप बच्चे की फीलिंग्स भी समझ पाएंगे और एक्सरसाइज भी बेटर तरीके से होंगी। तो जैसे कि बच्चे की टाइटनेस का यहाँ तक उसका लेग जा सकता है, तो आप एक हाथ यहाँ रखेंगे, एक नीचे, ध्यान से नोट करें, ऐसे लेके आएंगे। मान लो यहाँ उसका टाइटनेस आ गया है, इसके बाद बच्चे को बहुत टाइट हो रहा है। इस एक्सरसाइज की सबसे इंपॉर्टेंट की पॉइंट है, आपको किसी और के सपोर्ट से इस लेग को होल्ड करके रखना है। लेग में नी को नहीं प्रेस करना है, पटेला को आपको नी के जस्ट ऊपर इस तरीके से होल्ड करना है ताकि उसको पेन भी नहीं हो और आप होल्ड कर पाओ। अगर आप एक ही हैं, आप अकेले हैं, तो आपको कैसे करना होगा, ये एल्बो यहाँ रखनी है, ये हैंड यहाँ और अपोजिट हैंड से यूं रोकना है, देन रेज इट. यही इसी तरीके से थर्टी टू सिक्सटी सेकेंड तक आपको होल्ड करना है। अगर बच्चा ज़्यादा तकलीफ में आता है तो थर्टी सेकेंड, नहीं तो सिक्सटी सेकेंड आपको होल्ड करना है, then release. Now next repetition आप ऐसे ऊपर लाएंगे। जब आप नोट करेंगे तो थोड़ी देर बाद, एक दो राउंड के बाद आपको रेंज बढ़ी हुई मिलेगी, तो आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाली रेंज पे आप जा सकते हैं। अगर आपको इंक्रीज मिल रही है तो आप यहाँ तक आएंगे, टेन सेकेंड होल्ड करेंगे, देन रिलीज। नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको क्या करना है, ये काफ भी उनमें टाइटनेस होती है स्पास्टिक CP में, तो हमें धीरे धीरे इसको पकड़ने का तरीका ये होगा, ध्यान से नोट करें। दो फिंगर्स यहाँ रखेंगे, देन अपने जो पाम का हिस्सा है, पाम या ये पार्ट ये यहाँ आना चाहिए, यूं होल्ड करेंगे, अपने एल्बो स्ट्रेट रखेंगे, यहाँ से आप होल्ड करके रखेंगे, देन धीरे धीरे जैसे टाइटनेस है यहाँ तक आ रहा है, इस तरीके से आपको अपनी बॉडी लीन फॉरवर्ड करनी है, आपको यहाँ से जर्क नहीं देना है, इससे इंजरी होने के चांसेस भी होंगे। और प्रेशर कैसे अप्लाई करना ध्यान से नोट करें, बस जेंटल प्रेशर। अभी प्रेशर भी बहुत अच्छा आ रहा है और जर्क भी नहीं हुआ है। अगर जर्की मूवमेंट होता है तो टीयर होने के चांसेस होते हैं, तो जर्की मूवमेंट नहीं करना है, स्मूथ मूवमेंट करेंगे। थर्टी सेकेंड होल्ड, थर्टी तक काउंट करेंगे या सिक्सटी तक जाएंगे, देन रिलैक्स। इस तरीके एक्सरसाइज का इसमें आप डायरेक्शन का ध्यान रखेंगे। कई बार आप ये डायरेक्शन यूं कर देते हैं, कभी इधर खींच रहे हैं, ये नहीं करना है, सिर्फ स्ट्रेट लाना है फेस की तरफ। Now important one, fourth number की एक्सरसाइज में आप क्या करेंगे, यहां होल्ड करेंगे, इस लेग को धीरे यहां से लेकर जाएंगे। कई लोग जब बच्चा छोटा होता है तो आप यहां से पकड़ के खींचते हैं, दैट्स अ रॉन्ग। आपको इस तरीके से करना है। ये पैर यहां रखेंगे, फिर दूसरे को इस जगह रखेंगे, इसको यहाँ और ऐसे लाएंगे। ऐसे धीरे धीरे आप ओपन कर सकते हैं। यहाँ आप चाहें तो एक ट्रायंगल शेप का वुडन का किसी कारपेंटर से बनवा सकते हैं, एक शेप, ट्रायंगल शेप, वो यहाँ फंसा सकते हैं बच्चे की मेजरमेंट लेकर। नहीं तो आप नहीं कर पा रहे तो आप खुद ही होल्ड कर लीजिए, अगर बना नहीं पा रहे इस तरीके से होल्ड करके रखें। आप देखेंगे आपको न्यू रेंज मिलेंगी थोड़ी देर में, सिक्सटी सेकेंड होल्ड करने के बाद चाहेंगे तो आप वापस भी इसको आप ज़्यादा देर भी होल्ड कर सकते हैं, फिर लेके जाएंगे तो जो न्यू रेंज आपको मिली है वहां तक आप जा सकते हैं, देन होल्ड इट. नाउ अगर आपका बच्चा उठ सकता है, बैठ सकता है, बैठना अगर उसको आता है तो उन बच्चों के लिए आप क्या करेंगे, इसको लॉन्ग सिटिंग में ही रखेंगे, थोड़ा सा वाइड करेंगे और बच्चे को बिठाएंगे इस तरीके से। जब आप बच्चे को इस तरीके से बिठाते हैं तो आपको क्या करना है, ये होल्ड रखने होंगे और अगर वो जा सकता है तो थोड़ा आगे लेके जाएंगे। तो इसे हम डायनामिक स्ट्रेचिंग बोलते हैं। बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है, इसका अपर वर्जन है। अगर आप ये करेंगे तो धीरे धीरे यहाँ से इस तरीके के स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज होंगे और ऑटोमेटिक कम एफर्ट में ही ज़्यादा रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। Now friends, neck holding जिन बच्चों में नहीं होती उनके लिए आपको कुछ स्पेशल एक्सरसाइज में बताने जा रहा हूँ। नेक होल्डिंग आप कैसे लेकर आएंगे, नेक के साथ साथ बैक के मसल्स, हिप के और पीछे के जो मसल्स है उनको स्ट्रेंथन भी रखना है। इसमें नेक होल्डिंग आपको कैसे करना है, उसके लिए आपको क्या करना है, बच्चे के दोनों एल्बोज उसकी बॉडी के नीचे रखेंगे। ध्यान रखें, कई बार बच्चों की नेक ऐसे करके ग्राउंड को टच करती है, तो आप ब्रीथिंग का ध्यान रखेंगे, उसका नोज कंप्रेस नहीं होना चाहिए। अगर नोज यहाँ से दब गया है तो ब्रीथिंग का प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, ऐसे होल्ड रख सकते हैं और यूँ रखेंगे इस तरीके से। ये वही वन मिनट तक आप होल्ड करेंगे, टेन रिपीटेशंस करेंगे। जनरली लोग इसको पिलो के साथ करते हैं, मैं पिलो की जगह उनको एडवाइस दूंगा कि वो घर में बना हुआ इस तरीके का बोलस्टर पिलो रखें, बच्चे के साइज के हिसाब से बोलस्टर बनाएं, six inch, four inch, eight inch, ten inch, उस तरीके से जैसा बच्चा है, जिस जैसे उसकी एज है उस तरीके से आप बोलस्टर पिलो बन रखेंगे जो घर में होता है, उसको लेकर इस तरीके से बच्चे को ऐसे लिटाएंगे। बोलस्टर पिलो में कुछ और एक्सरसाइजेज आएंगी, इसलिए मैंने आपको बोलस्टर के लिए बोला है। इसमें बच्चे की नेक जब नीचे जाएंगी आप उसको बात करेंगे, उससे बोलेंगे और वो ऊपर देखने की कोशिश करेगा आपकी आवाज़ से। तो ये बहुत अच्छी नेक होल्डिंग एक्सरसाइजेज है, यहाँ पे स्ट्रेंथनिंग आएंगी। फ्रेंड्स, ये कॉमन एक्सरसाइजेज हैं जो कि आप cerebral palsy में, autism में, delayed milestone, MR या फिर down syndrome जैसी कंडीशंस में जब बच्चा एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहा है या उसके milestone डिले हो रहे हैं, वो आप घर पे कर सकते हैं। असेसमेंट और एग्जामिनेशंस के लिए आप मुझसे जयपुर में मिल सकते हैं। अगर आपको कुछ भी एडवाइस चाहिए तो हेल्पलाइन नंबर आपको शो हो रहे हैं, उस पर आप कॉल करके आप प्री अपॉइंटमेंट बुक करके उसके बाद आप आ सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको ये सब सीरीज में एक्सरसाइजेज बता रहा हूँ। इसके लिए आप क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर हिट करें। बेल आइकन हिट करने से आपके पास नोटिफिकेशंस आएंगे, जिससे कि आप सीक्वेंस में series wise series wise exercises देख सकें एंड कर सकें।